नमस्कार दोस्तों, TPA insights में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं surgery कराने से पहले pre approval कैसे लिया जाता है, उसका क्या कुछ प्रोसेस होता है, क्या कुछ डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, वो सारा कुछ आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको कि आपके मन में क्या-क्या डाउट्स होते हैं pre approval लेने से पहले, कि आपको surgery का पूरा कवर मिलेगा नहीं मिलेगा, उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, क्या कुछ प्रोसेस होता है, कैसे हॉस्पिटल में जाना होता है, क्या कुछ डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। बहुत सारे डाउट्स आपके मन में होते हैं। सबसे बड़ा जो डाउट्स इसमें होता है surgery के केस में वो ये होता है कि मेरा क्लेम पास होगा या नहीं होगा। तो इस वाले डाउट्स पे हम ज़्यादा फोकस करेंगे और भी सारी चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के थ्रू। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। surgery कराने से पहले pre approval लेना क्यों ज़रूरी है, इस बारे में आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि इसमें pre approval मिलने के बाद ये हमें फाइनेंशियली गारंटी देता है कि आपका अप्रूवल इस केस में मिल जाएगा। और फाइनेंशियली बहुत सारे डाउट्स आप लोगों के मन में होते हैं कि मेरा क्लेम पास होगा या नहीं होगा, या मेरी पॉलिसी के अंदर ये surgery कवर है या नहीं है। कई बार क्या होता है कि कस्टमर केयर में भी बात करने से इस बारे में पूरी डिटेल जानकारी नहीं मिल पाती है, या एजेंट से भी बात करने से भी नहीं मिल पाती है। जब भी कोई डॉक्टर हमें किसी surgery के लिए बोलता है तो हम हॉस्पिटल के अंदर एडमिट हो जाते हैं। इमरजेंसी केस के अंदर क्या होता है कि हम pre approval नहीं ले पाते हैं, तो उसमें हमें ये पता नहीं होता कि हमारी पॉलिसी के अंदर ये चीज़ कवर है या नहीं है। और हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद जब हम रिक्वेस्ट प्रोसेस करते हैं TPA के थ्रू, तो उधर से रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया जाता है, denial कर दिया जाता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि हमें वो पेमेंट अपनी जेब से करनी पड़ जाती है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। surgery के केस में pre approval लेना कितना ज़रूरी है वो मैं अभी बताने वाला हूँ आपको। surgery के केस में कुछ मोटे-मोटे पॉइंट है जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। सबसे पहला पॉइंट है, हमें किसी डॉक्टर से कंसल्ट करना होगा। जब हमें कोई प्रॉब्लम होती है या हमें कोई तकलीफ़ होती है तो हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं ट्रीटमेंट कराने के लिए, और अगर डॉक्टर को लगता है कि surgery की ज़रूरत है तो हमें आगे सेकंड प्रोसेस स्टार्ट करना होता है। सेकंड प्रोसेस जो होता है वो होता है कि हमें अपने प्रोवाइडर से कांटेक्ट करना पड़ता है। प्रोवाइडर मतलब हॉस्पिटल से। हॉस्पिटल में हम जाएंगे तो वहाँ पे TPA की टीम होती है, उनसे हम बात करेंगे। उनसे बात करने के बाद हमें पता लगेगा कि हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, क्या-क्या हमें फॉर्म पे साइन कर, किस किस फॉर्म पे हमें साइन करना है, और भी जो भी प्रोसेस होगा वो सारी TPA की टीम आपको समझा देगी। उसके अलावा हम इस चीज़ को अपने एजेंट से या ऑनलाइन पोर्टल से जहाँ से हम पॉलिसी खरीदते हैं वहाँ से भी कस्टमर केयर में बात करके पता कर सकते हैं। तीसरा जो पॉइंट है उसमें क्या करते हैं, जब हम डॉक्यूमेंट सबमिट करा देते हैं TPA के पास, तो TPA की टीम हमारे पास एक pre Authorization form साइन कराती है। उस फॉर्म के अंदर पेशेंट की डिटेल लिखी जाती है, पेशेंट की जो बीमारी होती है उसकी हिस्ट्री लिखी जाती है और ट्रीटमेंट से रिलेटेड जो भी डायग्नोसिस वगैरह जो भी चीज़ें होती हैं वो सारी मेंशन की जाती हैं और उसमें हॉस्पिटल का नाम मेंशन करके उस फॉर्म पे हॉस्पिटल की साइन और स्टैम्प होती है और पेशेंट को भी उस पर साइन करना होता है या पेशेंट के अटेंडेंट को उस पर साइन करना होता है। चौथा पॉइंट ये होता है, उसके अंदर हमें सपोर्टिंग में कुछ डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ते हैं। सबसे पहला डॉक्यूमेंट्स तो हमें पॉलिसी की कॉपी लगानी होती है या health कार्ड की कॉपी लगानी होती है। सेकंड उसकी आईडी होगी। थर्ड उसका ट्रीटमेंट से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उसको surgery करानी है तो उसके क्या क्या लैब टेस्ट हो रखे हैं, कोई अल्ट्रासाउंड है, कोई एक्सरे है या कोई ईसीजी वगैरह है या सीटी स्कैन है, जो भी होता है वो सारे सपोर्टिंग में लगाने होते हैं। surgery कराने से पहले जो भी हम लैब टेस्ट कराते हैं या कोई अल्ट्रासाउंड कराते हैं या कोई ईसीजी हो गया या सीटी स्कैन वगैरह हो गया, उसके अंदर हम ये चीज़ मेंशन ज़रूर होनी चाहिए कि इसको एक्चुअल में पेशेंट को surgery की ज़रूरत होती है। वो बहुत मायने रखती है क्योंकि जब tpa से प्रोसेस किया जाता है, डॉक्यूमेंट्स आगे फॉरवर्ड किए जाते हैं insurance कंपनी के पास, तो वहाँ पे भी डॉक्टर्स की टीम होती है, वो इन डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करती है, उसके बाद आगे का प्रोसेस स्टार्ट होता है। पांचवा पॉइंट होता है, जब सारे डॉक्यूमेंट्स हम tpa वालों को दे देते हैं, tpa टीम को दे देते हैं, हॉस्पिटल को सबमिट कर देते हैं, तो उसके बाद क्या होता है कि हॉस्पिटल की टीम उसको आगे फॉरवर्ड कर देती है डॉक्यूमेंट्स को insurance कंपनी के पास। insurance कंपनी की तरफ से सारे डॉक्यूमेंट्स रिव्यू किए जाते हैं। उसमें देखा जाता है कि इस पॉलिसी का वेटिंग पीरियड कितना था, इस surgery का वेटिंग पीरियड कितना था, और ये कवर है या नहीं है, और कवर है तो इसकी लिमिट कितनी है surgery की, और या प्रोसीजर होता है उसकी भी एक लिमिट होती है। तो वो सारी चीज़ें insurance कंपनी चेक करती है। कॉरपोरेट के अंदर भी ऐसे ही होता है, कॉरपोरेट में भी लिमिट होती है हर चीज़ की, हर surgery की लिमिट होती है। तो वो सारा रिव्यू करने के बाद insurance कंपनी अप्रूवल देती है या क्लेम को रिजेक्ट करती है। वो सारी चीज़ें चेक करने के बाद, देखने के बाद ही insurance कंपनी डिसाइड करती है। insurance कंपनी के पास हमारे डॉक्यूमेंट सबमिट होने के बाद उधर से या तो initial approval आता है, pre approval बोलते हैं जिसे, या रिजेक्ट आता है। अगर initial approval आता है उस केस में हमें क्या करना होता है कि हमें फिर डॉक्टर से मिलना होता है, क्योंकि उस initial approval का, उस pre approval का कुछ टाइम पीरियड होता है, दो दिन, चार दिन, एक वीक मैक्सिमम या मैक्सिमम दस दिन तक होता है। उस उस पीरियड के दौरान हमें surgery करानी कंपलसरी होती है। तो फिर initial approval आने के बाद हमें डॉक्टर से मिलना होता है। डॉक्टर एक डेट डिसाइड करते हैं surgery की और उस डेट में हमें वो surgery करानी होती है। डॉक्टर से डेट मिलने के बाद हम आसानी से surgery करा सकते हैं। एक चीज़ ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो initial approval आता है, जो pre approval आता है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मेंशन होके आती है कि इतना आपका copayment है, इतना आपकी डिडक्शन होगी, इतना आपको पे करना है, या आपकी लिमिट इतनी है, आपके रूम रेंट की लिमिट इतनी है, तो वो चीज़ें भी आपको बहुत ध्यान से चेक करनी है। क्योंकि मान के चलो अगर कोई पचास हज़ार की सर्जरी है और उसमें तीस तीस हज़ार उन्होंने पास किया तो ट्वेंटी परसेंट उसमें मेंशन होके आएगा कि आपको पे करना है। वो अलग अलग रीजन्स हो सकते हैं, वो उस पर मेंशन होके आता है कि किस रीज़न की वजह से आपको ये पे करना है। तो जब initial approval आए तो उसको बहुत ध्यान से रिव्यू करें, ध्यान से पढ़े उसको, और उसके बाद ही अपने पेशेंट को हॉस्पिटल के अंदर एडमिट कराएं सर्जरी के लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। कोई भी सवाल हो सर्जरी से रिलेटेड या tpa से रिलेटेड या health insurance से रिलेटेड, आप कमेंट सेक्शन में हमें लिखिए, हम आपको जवाब देंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।